हनुमान जयंती स्पेशल में बनाएंगे बालाजी का प्रिय भोग churma parsad. Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम जो रेसिपी बना रहे हैं वो राजस्थानी स्टाइल से बने हुए चूरमे की रेसिपी है और बहुत ही सिंपल तरीके से इसे बनाया है, एकदम कम घी के अंदर और बिना फ्राई किए इसे हमने बनाया है। तो बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और हनुमान जयंती पर बनाकर भगवान को प्रसाद अर्पित कीजिएगा। तो बनाना शुरू करते हैं हम दानेदार चूरमे की रेसिपी। इसको बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल के अंदर हमने एक कटोरी गेहूं का आटा लिया है। आप जितना चाहे उतना बना सकते हैं। मैं यहाँ एक कटोरी आटे से बना रही हूँ। इसके अंदर एक बड़ा चम्मच हम देसी घी डालेंगे मोयन के लिए और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इसके अंदर हम दूध से हम इसका आटा लगाएंगे। तो इसके अंदर मैंने केसर डाला है। केसर बालाजी को बहुत ज़्यादा प्रिय होता है, तो अगर आप केसर डाल के दूध को बना के तैयार कर लेंगे और फिर उससे हम डो तैयार करेंगे तो इससे इसका कलर भी बहुत अच्छा आएगा और फ्लेवर और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आएगा। और बालाजी को केसर बहुत ज़्यादा प्रिय है, तो जहाँ तक वो आप केसर डाल के ही आटा लगाएं। तो आटा हमको बिल्कुल नॉर्मल पराठे जैसा लगाना है। सारा दूध हमारा इसमें लग गया, एक कप के करीब मैंने दूध लिया था इसमें। और बिल्कुल जैसा हम पराठे के लिए आटा लगाते हैं वैसा लगाया। पाँच मिनट रेस्ट करने के बाद इसके हम तीन पेड़े बनाएंगे और मोटी साइज के पेड़े बनाना है हमको, क्योंकि हम पराठे की साइज़ थोड़ी मोटी रखेंगे। अब एक चकला लेंगे और थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करेंगे और उसके बाद फिर हम रोटी जैसा बेल लेंगे पहले, और फिर दोनों साइड में हम इसमें घी लगाएंगे, देसी घी, और पराठे को अच्छा सा पैक कर लेंगे और फिर इसको मोटा बेल लेंगे थोड़ा। पराठे की साइज़ थोड़ी मोटी रखनी है, पतला बिल्कुल भी नहीं बेलना है। ऐसे ही सारे पराठों को हम बेल लेते हैं। अब एक पैन रखेंगे गैस के ऊपर, आप तवे पे भी बना सकते हैं। इस पे थोड़ा सा हम घी लगा लेंगे और पराठे की हम गोल्डन ब्राउन होने तक दोनों साइड में सिकाई करेंगे। घी को थोड़ा हमको ज़्यादा लगाना है पराठों के ऊपर, जैसे हम नॉर्मल पराठे में लगाते हैं उससे थोड़ा ज़्यादा लगाएंगे। बहुत ही सिंपल और एकदम आसान सी रेसिपी है, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और एकदम कम सामान के अंदर बन के तैयार हुई है और फटाफट से बन जाती है ये चूरमे वाली रेसिपी। तो सारे पराठे हम ऐसे ही सेक लेंगे।
तो पराठे हमारे तीनों बन के तैयार हो गए। इनको अभी हम थोड़ी देर ठंडा होने देंगे, अभी बहुत गर्म है ये। और हम छोटे-छोटे पीस कर लेंगे इनको। और छोटे-छोटे पीस करने के बाद हम एक घंटे तक पराठों को बिल्कुल ठंडा होने देंगे। तो एक घंटा हो चुका है और बहुत ही अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। तो हम आधा आधा करके मिक्सर का एक जार लेंगे और उसके अंदर इसका दानेदार पाउडर बनाएंगे। एकदम बारीक नहीं बनाना है हमको, दाना रखना है थोड़ा। तो हमने आधा आधा करके पीस लिया है इसको और ये हमारा दानेदार चूरमे का प्रसाद बन के तैयार हो गया है। अभी हम इसकी सिकाई करेंगे। तो एक बड़ा चम्मच हम पैन के अंदर फिर से घी रखेंगे और ये जो हमने दानेदार चूरमा बनाया है इसको हम पैन के अंदर डाल देंगे और 10 मिनट तक मीडियम फ्लेम के ऊपर लगातार चलाते हुए इसकी सिकाई करेंगे। सिकाई करने से एकदम परफेक्ट दाना आ जाता है और आंच को हमको मीडियम ही रखना है और 10 मिनट तक हमको इसकी सिकाई करनी है। तो हल्की हल्की खुशबू आने लग जाएगी अच्छे से और दाना भी प्रॉपर बन के तैयार हो जाएगा चूरमे का। तो 10 मिनट हो गए और ये बहुत ही अच्छे से सीख भी चुका है। अब इसके अंदर हम एक घंटा ठंडा होने के बाद फिर चीनी मिलाएंगे। एकदम गरम-गरम में चीनी नहीं मिलानी है और चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिला सकते हैं। मैंने इसके अंदर एक कटोरी चीनी मिलाई है और थोड़े से हम ड्राई फ्रूट्स मिलाएंगे और इलायची पाउडर मिलाएंगे। इलायची पाउडर चूरमे के अंदर बहुत ही ज़्यादा टेस्ट देता है, इसलिए ज़रूर से मिलाएं। अब हम इसको आधा निकाल लेते हैं प्रसाद के लिए और तुलसी का पत्ता ज़रूर से लगाएं प्रसाद के ऊपर। और आधे के हम churmekeladdu बनाएंगे। तो इसके अंदर हम 2 छोटे चम्मच घी डालेंगे, घी ज़्यादा नहीं डालना है, और घी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसके अंदर 1 छोटे चम्मच दूध डालेंगे और दूध को मिक्स करने के बाद देखेंगे अगर लड्डू बन रहे हैं तो ठीक, नहीं तो फिर थोड़ा सा दूध और डालेंगे, एक साथ दूध नहीं डालना है। बहुत ही आसानी से लड्डू बन के तैयार हो जाते हैं चूरमे के। तो सारे लड्डू हम ऐसे ही बना लेंगे, आधे बचे हुए के। ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और अगर रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करके बताइए कि आपको ये हनुमान जयंती स्पेशल प्रसाद की रेसिपी कैसी लगी। तो तैयार हो गए हमारे हनुमान जयंती के लिए स्पेशल से प्रसाद की रेसिपी चूरमा और churmekeladdu। आपने देखा बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सभी भक्तों को हनुमान जयंती की हार्दिक शुभकामनाएं। जय श्री राम।